तो दोस्तों आज हम आपको बहुत ही आसान तरीके से Dussehra पर वन डबल ज़ीरो वन और थ्री नंबर की हेल्प से Ravan ka chitra बनाना सिखाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपको करना क्या होगा, आप जल्दी से मार्कर पेपर पेंसिल उठा लीजिए और हमारे साथ ही बनाना शुरू कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, अगर आप नंबर लिखना यहाँ पे सीख जाएंगे तो Ravan ka chitra भी बहुत ही आसानी से बनाना सीख जाएंगे। आप यहाँ पर एक वन नंबर लिख दीजिएगा। इस तरह आपको एक वन नंबर लिखना होगा। फिर थोड़ा सा डिस्टेंस बनाते हुए एक ज़ीरो, छोटा सा ज़ीरो नंबर आप यहाँ पे ऐसे लिखेंगे। फिर इसके बाद सेम प्रोसेस आपको इधर भी ऐसे रिपीट करना होगा। थोड़ा सा और यहाँ पे ऐसे डिस्टेंस बनाते हुए एक ज़ीरो नंबर आप यहाँ पर ऐसे लिख देंगे। ये हो गया हमारा वन डबल ज़ीरो। फिर इसके बाद एक आपको वन नंबर लिखना है, यहाँ से ऐसे वन नंबर लिख दीजिएगा। अब आप थ्री नंबर क्या लिख-, कहाँ लिखेंगे इसको ध्यान से देखिएगा। जस्ट ऊपर के ही साइड में आपको थ्री नंबर लिखना होगा। यहाँ से ऐसे अंदर की तरफ करिएगा। फिर इसके बाद यहाँ से आप ऐसे रिपीट करते हुए इसको मिला दीजिएगा। इधर भी आप ऐसे मिला देंगे। मिलाने के बाद दोस्तों आपसे मेरा एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन भी है। अगर आपको पता है Dussehra का त्यौहार क्यों मनाया जाता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर इसके बाद यहाँ से बीच में आपको one two and three line इस तरह ड्रॉ करना होगा। फिर शिव जी की आई बनानी होगी, क्योंकि रावण जो है शिव जी का बहुत बड़ा भक्त था। अब आपको ऊपर के ही साइड में एक छोटा सा ऐसे हाफ सर्किल बनाना होगा। फिर यहाँ से ऐसे डबल करिएगा। डबल करने के बाद दोस्तों आज हम आपको रावण को कलर भी करना सिखाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। अब आप जस्ट ऊपर के ही साइड में एक छोटा सा ऐसे लिप्स बना देंगे। यहाँ पे लिप्स बना दीजिएगा। फिर ध्यान से देखिएगा दोस्तों, अब आपको एक पेंसिल लेना है। पेंसिल का क्या यूज करना है, पहले तो आप एक, एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पे ऐसे ड्रॉ कर देंगे। फिर बीच से भी आपको एक ऐसे लाइन ड्रॉ करना होगा। लाइन ड्रॉ करने के बाद जस्ट यहाँ पे हमने जो लाइन ड्रॉ किया है, इधर से आपको रावण का ईयर बनाना होगा। यहाँ पे ऐसे बनाइए, सेम आप इधर भी ऐसे रिपीट करिएगा, हल्का सा ऊपर की तरफ, फिर नीचे की तरफ यहाँ पे आप बढ़ा देंगे। बढ़ाने के बाद आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करिए, ऐसे ऊपर की तरफ ले जाइए, फिर इसको आप ऐसे बाहर की तरफ कर दीजिएगा। सेम आप इधर भी ऐसे रिपीट करेंगे, इधर ले जाइएगा, इसको ऐसे बाहर की तरफ आप निकाल देंगे। निकालने के बाद थोड़ा सा और अंदर की तरफ करिए, फिर यहाँ से ऐसे अंदर की तरफ करिएगा। देखिए कितना आसान है। यहाँ पे भी ऐसे अंदर की तरफ कर दीजिएगा। अंदर की तरफ करने के बाद एक बड़ा सा हाफ सर्किल आपको इधर ऐसे बनाना होगा। फिर ऊपर के साइड में भी एक छोटा सा हाफ सर्किल यहाँ पर भी ऐसे बना दीजिएगा। हाफ सर्किल बनाने के बाद एक बड़ा सा आपको ऐसे लिप्स बनाना होगा। इधर ऐसे मिला देंगे। मिलाने के बाद यहाँ से आप ऐसे अंदर की तरफ करिए, फिर इसको डबल कर दीजिएगा। सेम प्रोसेस आप इधर भी ऐसे रिपीट करेंगे, यहाँ पे ऐसे मिलाइए, फिर इसको आप ऐसे डबल कर दीजिएगा। डबल करने के बाद ऊपर के ही साइड में आप छोटे-छोटे वी वी लेटर लिखते जाइएगा। यहाँ पर भी आप ऐसे वी वी लेटर लिखते जाएंगे तो रावण का यहाँ पर मुकुट भी बनकर तैयार हो गया। अब देखिएगा, अब आपको यहाँ पर इस रावण का आई बनाना है।
आई बनाने के लिए यहाँ से ऐसे ले जाइए, इसको अंदर की तरफ करिएगा, फिर इधर आप ऐसे मिला दीजिए। सेम आप जितना आपने इधर बनाया है इतना ही इस साइड भी बनाइएगा। इधर ले जाइए, फिर इसको आप ऐसे मिला दीजिएगा। अब आपको आईब्रो बनाना है, यहाँ से ऐसे हल्का सा ऊपर, फिर हल्का सा ऊपर की तरफ बढ़ा दीजिए। सेम आप इधर ऐसे करिएगा, ऊपर की तरफ करिए, यहाँ से ऐसे घुमा दीजिएगा। घुमाने के बाद दोस्तों इसको थोड़ा सा आप डबल कर देंगे, यानी कि डार्क करना होगा। यहाँ पर ऐसे पेंसिल या मार्कर की हेल्प से जिससे भी आप बना रहे होंगे, यहाँ पर ऐसे डार्क कर दीजिएगा। और आई जो सर्किल है हमारा, इसको भी डार्क कर देंगे। इस साइड भी आप ऐसे डार्क कर दीजिएगा। अब ध्यान से देखिएगा, अब आपको यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करना होगा। एक छोटी सी लाइन आप इधर भी ऐसे बढ़ा दीजिएगा। लाइन को बढ़ाने के बाद छोटा सा नीचे की तरफ हल्का सा हाफ सर्कल बनाते हुए इधर ले जाइए। सेम आप इधर भी ऐसे रिपीट कर दीजिएगा दोस्तों। यहाँ से ऐसे नीचे की तरफ बड़ी सी इसकी नोज़ बना दीजिए। नोज़ बनाने के बाद अब आपको इस रावण का बड़ी सी मूछ बनानी होगी। देखिए कैसे बनाना है। इसको यहाँ से हाफ सर्कल ले जाइए, फिर अंदर की तरफ घुमाइएगा, यहाँ से आप ऐसे इसको टच कर देंगे। सेम आप इधर भी ऐसे रिपीट करिएगा, इधर ऐसे ले जाइए और यहाँ पर आप ऐसे मिला दीजिएगा। मिलाने के बाद दोस्तों अब आपको इसको डबल भी करना होगा। यहाँ पर ऐसे करिए, फिर इधर ले जाइएगा और यहाँ पर ये हो गया रावण की बड़ी सी मूछ भी बन के तैयार। नीचे के साइड में एक लाइन ड्रॉ करिए, इसको ऊपर की तरफ करिएगा, फिर यहाँ से आप इसको डबल कर देंगे। डबल करने के बाद ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ से आपको इसका फेस भी बनाना होगा पूरा। इधर से नीचे के साइड में ले जाइएगा, यहाँ पे ऐसे करिए, फिर आप ऊपर की तरफ इधर ऐसे मिला देंगे। तो ये रावण का नीचे वाला फेस बन के तैयार हो गया। अब आपको अब दोस्तों आपको इस रावण का हेयर बनाना होगा। देखिए कैसे हेयर बनाना है, इसको ध्यान से देखिएगा। यहाँ से आप हल्का सा इसको बाहर की तरफ करिएगा, फिर अंदर की तरफ ले जाइए, यहाँ से ऐसे करिए और आगे की तरफ बढ़ा दीजिएगा। सेम प्रोसेस आपको इधर भी ऐसे रिपीट करना होगा, थोड़ा सा बाहर फिर अंदर, यहाँ से भी ऐसे सेम प्रोसेस रिपीट कर दीजिएगा। अब आपको इधर से ऐसे अंदर की तरफ ले जाना होगा। यहाँ से हल्का सा हाफ सर्कल बनाइए, ये हो जाएगा। नीचे के साइड में हाफ सर्कल बनाते हुए इसको आप ऐसे डबल कर दीजिएगा। डबल करने के बाद ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ से इसको आगे की तरफ बढ़ा दीजिए, इधर से भी आप ऐसे आगे की तरफ बढ़ा दीजिएगा, नीचे की तरफ यहाँ पे टच कर देंगे और यहाँ पर भी आप ऐसे टच कर दीजिएगा। फिर डबल लाइन ड्रॉ कर दीजिए, यहाँ पे भी आप ऐसे डबल लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब आपको यहाँ पर हल्का सा ओवल शेप बनाना होगा, इधर भी आप ऐसे सेम प्रोसेस रिपीट कर दीजिएगा। तो ये हमारा बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों वन डबल ज़ीरो वन और थ्री नंबर की हेल्प से रावण का चित्र बन के तैयार हो गया है। चलिए अब हम इस रावण को कलर भी करना सीख लेते हैं।